स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में फिर हम आपको एक नई जानकारी बताने वाले हैं। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में अगर आप प्रवेश लेना चाहते हैं तो सत्र 2021-22 एंट्रेंस एग्ज़ाम के फॉर्म भरने की जो Date है वो यहाँ पे आ चुकी है। तो अगर आप बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन एवं पोस्ट ग्रेजुएशन का कोर्स करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन आवेदन कब से कब तक कर पाएंगे, आपको जो एग्ज़ाम सेंटर है वो कहाँ कहाँ मिल सकता है और इसके साथ साथ एंट्रेंस एग्ज़ाम फॉर्म भरने की जो फ़ीस है वो कितनी है, इस इन सभी की पूरी जानकारी के लिए हम आपको ये वीडियो लेकर आए। यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन एवं पोस्ट ग्रेजुएशन के जो आवेदन हैं वो 14 अगस्त 2021 से स्टार्ट हो चुके हैं। तो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे हमने जो है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का जो होम पेज है ओपन किया हुआ है। यहाँ पे हम नीचे चलते हैं, आप देख सकते हैं apply for admission academic section 2021-22। यहाँ पे फर्स्ट नंबर पर आप अंडर ग्रेजुएशन प्रोग्राम और दूसरे नंबर पर है पोस्ट ग्रेजुएशन प्रोग्राम। तो यहाँ पे सबसे पहले लिस्ट, कोर्स की लिस्ट दी गई है, तो आप जो है लिस्ट को ओपन करें और यहाँ पे देखें कौन-कौन से कोर्स हैं। साथ ही यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है कि आप आवेदन जो है कहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक here to apply का ऑप्शन दिया गया है। तो सबसे पहले हम जो है इसे लिंक ओपन करते हैं कि ग्रेजुएशन में और पोस्ट ग्रेजुएशन में कौन-कौन से कोर्स में आप आवेदन कर पाएंगे। तो हम सबसे पहले पीडीएफ ओपन करते हैं। यहाँ पे ये ग्रेजुएशन के कोर्स हैं, तो ग्रेजुएशन में कौन-कौन से कोर्स हैं हम जल्दी से यहाँ पे जान लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप बीए ऑनर्स आर्ट का जो यहाँ पे कोर्स है, बीपी एड का कोर्स है, बुके वोकेशनल कोर्स यहाँ पे हैं। और इसके साथ साथ हम नीचे चलें तो आप यहाँ पे बी एड के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले BA honours, BA honours general course है यहाँ पे, BCom honours general course है यहाँ पे, BCom honours financial market management का कोर्स है यहाँ पे। इसके बाद बीएससी ऑनर्स मैथ और बायो ग्रुप का कोर्स है। इसके बाद हम आगे चलें तो बीएड बैचलर्स ऑफ एजुकेशन का भी कोर्स यहाँ पे है, तो आप बीएड भी यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद आगे चले तो बीएससी एग्रीकल्चर का कोर्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा और BTech food technology, BTech in food technology और बीटेक इन डेयरी टेक्नोलॉजी का कोर्स भी यहाँ पे आप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे LLB honours bachelors of law का ऑप्शन यानी कोर्स यहाँ पे दिया गया है। बीए एलएलबी का भी कोर्स यहाँ पे है। तो यहाँ पे आप जो है इन सभी की कोर्स की इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं कि कौन सा कोर्स है और कौन सा आप करना चाहते हैं, वो कोर्स आप यहाँ से कर सकते हैं। अब हम पोस्ट ग्रेजुएशन में देख लेते हैं कौन कौन से कोर्स हैं यहाँ पे। पीईटी के अंतर्गत यानी पोस्ट ग्रेजुएशन के अंतर्गत यहाँ पे आप M A, M S C, M com भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जर्नल कोर्स में एम एस सी है, जिसमें physics, chemistry, geology, zoology, botany, computer science, biochemistry और यहाँ पे M S C, B tech भी यहाँ पे है। और इसके बाद एम सी ए का भी कोर्स आप यहाँ पे कर सकते हैं। एम एस सी के यहाँ पे विभिन्न प्रकार के कोर्स हैं और एम ए के भी यहाँ पे विभिन्न प्रकार के कोर्स हैं। तो आप यहाँ पे M A, M S C, M com आदि कर पाएंगे। M C A, M S C जो है यहाँ पे विभिन्न प्रकार एम ए और बी एम एस सी और एम ए और इसके साथ साथ यहाँ पे अदर प्रकार के कोर्स दिए गए हैं। तो आप यहाँ पे पीडीएफ ओपन करके जो है ये कोर्स देख सकते हैं और आप जिस भी कोर्स में प्रवेश लेना चाहें वो कोर्स यहाँ पे उसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे कोर्स दिए गए हैं। इसके साथ साथ आप ऑनलाइन जो एग्ज़ाम सेंटर हैं वो कहाँ कहाँ हैं, आपके नज़दीक ऑनलाइन सेंटर कहाँ से आपको मिल सकता है और इसकी Date कब से कब तक आप आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप कब से कब तक आवेदन कर पाएंगे। तो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की जो Date है वो लगभग समान है। आप देख लें स्क्रीन पर 14 अगस्त 2021 से 6 अगस्त 2021 तक आप जो है अपना आवेदन कर पाएंगे। इसके साथ साथ 7 सितंबर 2021 तक आप जो है अपना फीस पेमेंट भी कर पाएंगे। अब आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए कितनी फ़ीस लगेगी, तो यहाँ पे जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए छः सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। एससी, एसटी और विकलांग कैटेगरी के लिए तीन सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए जो फीस है वो कितनी यहाँ पे एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो फीस है वो कितनी है, तो यहाँ पे आपको हम बताना चाहेंगे, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जनरल ओबीसी के लिए छः सौ रुपये, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पे छः सौ रुपये का पेमेंट करना है। एससी, एसटी और विकलांग कैटेगरी के लिए चार सौ रुपये का पेमेंट यहाँ पे करना होगा। Date यहाँ पे सेम है, चौदह अगस्त से छः अगस्त तक आप आवेदन कर पाएंगे। और अगर आप आवेदन में त्रुटि सुधार करना चाहते हैं तो आठ नौ दो हज़ार इक्कीस से बारह नौ दो हज़ार इक्कीस यानी आठ सितंबर दो हज़ार इक्कीस से बारह सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक आप अपना आवेदन सुधार कर सकते हैं। या एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो Date है वो यहाँ पे नहीं दी गई है और एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की भी जो Date है वो यहाँ पे अभी नहीं दी गई है, तो इसकी इन्फॉर्मेशन आपको हम बाद में बताएंगे। अब हम देख लेते हैं एग्ज़ाम सेंटर आपके नज़दीक कहाँ कहाँ होंगे। तो यहाँ पे जो है लिस्ट दी गई है एग्ज़ाम सेंटर आपके नज़दीक कौन सा एग्ज़ाम सेंटर होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको स्टेट देखने को मिल जाएगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के जो यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर हैं वो यहाँ पे दिए गए हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पीडीएफ के माध्यम से असम, बिहार, छत्तीसगढ़, गुजरात, हरियाणा, इसके बाद हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, झारखंड, कर्नाटक, केरल, इसके साथ साथ लक्षद्वीप और मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद जो है महाराष्ट्र, मिजोरम, न्यू दिल्ली, नागालैंड और उड़ीसा, पंजाब, पांडुचेरी, राजस्थान, तमिलनाडु, यहाँ पे उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा आदि में उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, यहाँ पे एक सौ पचासी जो है एग्ज़ाम सेंटर हैं। तो आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके जो है अपना नज़दीकी सेंटर देख सकते हैं, या फिर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो वहाँ भी आपको ये इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। फॉर्म अप्लाई आपको कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको दू, दूसरा वीडियो यहाँ पे दिया गया है, वो वीडियो जाकर देख सकते हैं कि आप अपना आवेदन कैसे कर पाएंगे। तो यहाँ पे और भी कोई इन्फॉर्मेशन अगर आप हमसे लेना चाहते हैं तो हमें कमेंट कर सकते हैं, कमेंट के माध्यम से हेल्प करने का पूरा प्रयास करेंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।